नमस्कार दोस्तों और स्वागत है आपका मेरे पहले शॉर्ट वीडियो में। दोस्तों आज है हम हमारे जो टेलीग्राम का Zen Innovations का ग्रुप है वहाँ पे, और आज हम डिस्कस कर रहे थे कि किस तरह जो UTL Gamma Plus है उसका एडवांस Calibration जो है उसमें कुछ जो है एक्यूरेसी एरर है, मतलब जो voltages हम सेट करते हैं तो उस तरह से voltages वो लेता नहीं है। और इस तरह के जो हेल्दी डिस्कशन है दोस्तों ये हमारे ग्रुप पे होते रहते हैं। लिंक मैं दे दूंगा आपको नीचे, तो वहाँ पे जाके आप ये जो टेलीग्राम का ग्रुप है इसको ज्वाइन कर सकते हैं। बिल्कुल फैमिली ग्रुप है और काफ़ी बढ़िया डिस्कशंस जो है वो इस पे चलते रहते हैं। तो आज का जो डिस्कशन है वो कुछ इस तरह से हुआ है। वीडियो को पॉज करके आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं और ये जो डिस्कशन है ये मैं बताता हूँ आपको। तो कई सारे मेंबर्स ने ये ऑब्ज़र्व किया कि जो voltages एक्चुअली हम जो मेनू में जाके सेट करते हैं तो एक्चुअल voltages और मेनू के voltages में जो है डिफरेंस देखने को मिला है। और पॉज करके आप ये जो भी सारी जानकारी है इसको पढ़ सकते हैं। और यहाँ पे जिस तरह से मैंने इस पोस्ट में लिखा है कि हम जिस तरह से सेटिंग करते हैं 14.4 वोल्ट का, तो 14.4 वोल्ट तक SMF मोड में जो UTL Gamma Plus है वो Battery को पूरी तरह से चार्ज नहीं करता है। तो दोस्तों इसके लिए आप जो हमारी चैनल है उसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए और इससे रिलेटेड जो भी ऑब्जर्वेशंस रहेंगे, जो भी अपडेट रहेंगे वो आ जाएंगे मेरी चैनल पे। गाइस वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत थैंक यू।